मोहन नगर थाना क्षेत्र के तीतुरडीह निवासी एजाज मेमन की करंट की चपेट में आने से मौत हो गई। durg के मोहन नगर थाना क्षेत्र स्थित तीतुरडीह मस्जिद के पास टिफिन बनाकर लोगों तक पहुंचाने का काम करने वाला एजाज मेमन, जिसकी करंट की चपेट में आने से मौत हो गई। बता दें कि 38 वर्षीय एजाज मेमन आसपास के लोगों को टिफिन की सुविधाएं दिया करता था। लोगों को पार्सल के साथ ही रेलवे में भी घर का खाना सप्लाई करता था। जो अपने घर की छत को साफ करवाने के चलते छत में रखे बल्ली को उठाकर वह किनारे रख रहा था। उसी दौरान हाई टेंशन तार से भीगी हुई बल्ली जाकर टकरा गई और टकराने के बाद मौके पर ही बिजली का झटका लगने से एजाज की मौत हो गई। इसे उपचार हेतु अस्पताल रवाना किया गया, जहां अस्पताल में उसे मृत घोषित कर दिया गया। ग्रैंड ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.